नमस्कार दोस्तों के से संबंधित स्टूडेंट्स के लिए कुछ और ज़रूरी जानकारियाँ हैं, अपडेट्स हैं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। KUK की तरफ से कुछ और कोर्सेज के रिजल्ट्स पिछले दिनों डिक्लेयर किए गए हैं। बी एड का वन ईयर कोर्स का मई 2022 का, इससे पहले भी अलग अलग कोर्सेज के रिजल्ट्स डिक्लेयर हो चुके हैं। बी एड पार्ट वन का रिवाइज रिजल्ट आ चुका है। इससे पहले भी अलग अलग कोर्सेज के रिजल्ट्स जैसे एम ए संस्कृत का, एम ए संस्कृत का सेकेंड ईयर का दिसंबर 21 मई 2022 का भी रिजल्ट आ चुका है। और इससे पहले भी अलग अलग कोर्सेज के रेगुलर के, प्राइवेट डिस्टेंस के स्टूडेंट्स के जो एग्जाम हुए थे उनके रिजल्ट डिक्लेयर हो चुके हैं और जिनके रिजल्ट नहीं आए हैं वो आने वाले समय में देखने को मिल जाएंगे। जो भी संबंधित कोर्सेज के स्टूडेंट्स हैं जिनके रिजल्ट आ चुके हैं सभी अपना रिजल्ट चेक ज़रूर कर लें और जिनके रिजल्ट नहीं आए हैं वो थोड़ा सा इंतज़ार ज़रूर करें। और जहां तक बात है प्राइवेट के फार्म, तो नेक्स्ट वीक तक का टाइम था कि नेक्स्ट वीक जो फार्म है वो शुरू हो सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा और इंतज़ार करना पड़ेगा। और जिन कोर्सेज के रिजल्ट्स आ चुके हैं उसके बाद रिवेल अप्लाई करने के लिए जिन कोर्सेज के लिए पोर्टल पर शेड्यूल आ चुका है, चाहे वो रेगुलर का है, प्राइवेट डिस्टेंस वाले कैंडिडेट्स का है, वो अब पोर्टल पर अवेलेबल है। जिनका शेड्यूल आ चुका है वो रिवेल अप्लाई कर सकते हैं। बाकायदा यहाँ पर सारी जानकारियाँ बताई गई है, course name, semester year, session, result date, उसके बाद नॉर्मल फ़ीस के साथ रिवेल का फार्म भरने की डेट, तीन सौ रुपये की लेट फीस के साथ फार्म भरने की डेट, ये पूरा शेड्यूल यहाँ पर बताया गया। अलग अलग कोर्सेज का B A, B S C, B com, M A, M S C इत्यादि अलग अलग कोर्सेज की अलग अलग स्ट्रीम्स का, रेगुलर का भी और प्राइवेट डिस्टेंस का भी जिनके रिजल्ट आ चुके हैं, बी एड का भी यहाँ पर है। इसके अलावा जैसे कि यहाँ पर ऊपर आप देख पा रहे हैं बी कॉम का भी है। इससे पहले भी अलग अलग कोर्सेज के जैसे एम ए का economics, history, public administration, Punjabi, उससे पहले एम ए इंग्लिश रेगुलर का, इसके अलावा और भी काफ़ी सारे स्ट्रीम्स के लिए रिवेल अप्लाई करने के लिए पोर्टल पर शेड्यूल आ चुका है, जैसे कि एम एस सी मैथ का पार्ट टू का, इससे पहले बी एस सी पार्ट टू का, M A Hindi part one part two, M A history part two, M A political science part one part two, M A public administration part two, अलग अलग कोर्सेज के लिए रिवेल अप्लाई करने के लिए शेड्यूल पोर्टल पर अवेलेबल है, तो आप शेड्यूल चेक कर सकते हैं। और जिनका शेड्यूल है और अगर उन कोर्सेज के संबंधित स्टूडेंट्स रिवेल अप्लाई करने के इच्छुक हैं तो वो रीइवैल्यूएशन अप्लाई कर सकते हैं। KUK की तरफ से काफ़ी सारे कोर्सेज के जो कुछ पेपर थे उनके एग्ज़ाम के शेड्यूल के लिए जो शेड्यूल है वो पोर्टल पर अपलोड किया गया है। काफ़ी सारे कोर्सेज की जो कुछ और डेट शीट हैं, कुछ डेट शीट रिवाइज भी की गई हैं, वो भी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, अपलोड कर दी गई हैं। पिछले वीक में काफ़ी सारी जो डेट शीट हैं वो रिवाइज की गई हैं। अफिलिएटेड कॉलेज के लिए ज़्यादातर जो डेट शीट हैं वो रिवाइज, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा जो भी डेट शीट है, जो भी शेड्यूल अलग से जारी किया गया वो वेबसाइट पर अवेलेबल है, तो आप ये चेक ज़रूर कर लें। जो भी रेगुलर एडमिशन वाले स्टूडेंट्स हैं, अफिलिएटेड कॉलेज वाले स्टूडेंट्स हैं, वो एक बार फिर से जो है चेक ज़रूर कर लें कि आपकी डेट शीट में एग्ज़ाम के शेड्यूल में कोई बदलाव हुआ है या नहीं हुआ है। और इसके अलावा जो प्रैक्टिकल का शेड्यूल है, जो प्रैक्टिकल के नोटिफिकेशन है बीटेक के फिफ्थ सेमेस्टर के, थर्ड सेमेस्टर के और सेवन्थ सेमेस्टर के लिए जारी किए जा चुके हैं।
KUK की तरफ से जो पीजी कोर्सेज के फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम्स होने हैं उनके संदर्भ में उनके रिवाइज शेड्यूल के बारे में नोटिफिकेशन जारी किया गया और इसमें अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस वाले नोटिफिकेशन का भी जिक्र किया गया है और कुछ ज़रूरी जानकारी यहाँ पर बताई गई है कि जो एग्जाम्स होने हैं यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट्स के, इंस्टीट्यूट्स के, अफिलिएटेड कॉलेज के, पीजी कोर्सेज के फर्स्ट सेमेस्टर के जो ओल्ड सेमेस्टर के एग्जाम्स होने हैं फर्स्ट सेमेस्टर के, उनके लिए शेड्यूल क्या रहने वाला है। केमिस्ट्री को छोड़कर, मैथ को छोड़कर, जियो फिजिक्स को छोड़कर बाकी सभी के लिए यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट्स और इंस्टीट्यूट्स के लिए पीजी कोर्सेज के फर्स्ट सेमेस्टर के जो एग्जाम्स होंगे वो पहले वाले शेड्यूल के अकॉर्डिंगली, यानी कि जैसा कि सोलह एक दो हज़ार तेईस से इकतीस एक दो हज़ार तेईस तक पहले की तरह, और जो एग्जाम्स केमिस्ट्री के पच्चीस एक दो हज़ार तेईस से होंगे इनके लिए अलग से ये शेड्यूल बताया गया। केमिस्ट्री के लिए math, geo physics, statistics and O R के सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस से, और उसके बाद जो अफिलिएटेड कॉलेज के पीजी कोर्सेज के फर्स्ट सेमेस्टर के जो एग्जाम्स होने हैं वो रिवाइज्ड जो शेड्यूल है तीस एक दो हज़ार तेईस इसके अकॉर्डिंगली शुरू होंगे। बी फार्मेसी के फर्स्ट सेमेस्टर के जो एग्जाम्स हैं वो अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस से करवाए जा सकते हैं और जो सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम्स होंगे वो बाद में कंडक्ट करवाए जाएंगे। और जो क्लासेज होंगी सेकंड सेमेस्टर की वो एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद ही शुरू करवाई जाएंगी, उसके बाद ही शुरू होंगी। और जैसे कि अगर सिलेबस पूरा नहीं हुआ है, कोई भी कमी पेशी रहती है तो उसके लिए एक्स्ट्रा क्लासेज का अरेंजमेंट करवाना संबंधित डिपार्टमेंट, इंस्टीट्यूट या कॉलेज के हेड की जिम्मेदारी बनती है और इसके बारे में फर्दर ज़रूरी जो आवश्यक कदम है वो उठाए जाएं, ऐसा यहाँ पर कहा गया है। और इस नोटिफिकेशन की कॉपी इन सभी को भेजी गई और साथ ही साथ जो M D U, G J U S T, C D L U, B P S M V, उसके बाद I G U, C R S U, C B L U, G U, M B S U, इनके जो रजिस्ट्रार हैं यानी कि अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के जो आप नाम देख रहे हैं उनके रजिस्ट्रार्स को भी इस नोटिफिकेशन की कॉपी भेजी गई है। और KUK से एफिलिएटेड जितने भी कॉलेज इंस्टीट्यूट्स हैं उनके सभी प्रिंसिपल्स डायरेक्टर्स को भी नोटिफिकेशन की कॉपी भेजी गई, इन सभी को नोटिफिकेशन की कॉपी भेजी गई। तो ये थी ज़रूरी जानकारी जो कि आपको प्राप्त हो और इसके अकॉर्डिंगली ही आप अपने एग्ज़ाम्स को लेकर सचेत रहें, तैयारी करते रहें।